हेलो गाइस, tech news के नए एपिसोड में आपका स्वागत है। आज की पहली न्यूज क्वालकॉम की तरफ से है। तो आज क्वालकॉम ने अपना नया 5G processor announce कर दिया है जिसका नाम है स्नैपड्रैगन 768G और यह स्नैपड्रैगन 765G का ही सक्सेसर है। और यह प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 765G के कंपेयर में 15% फास्टर है, क्योंकि स्नैपड्रैगन 765G में हमें 2.4 गीगाहर्ट्ज का क्लॉक स्पीड मिलता है, इसमें हमें 2.8 गीगाहर्ट्ज का क्लॉक स्पीड मिलता है। और इस प्रोसेसर के साथ Redmi ने अपना स्मार्टफोन भी लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है Redmi K30 Speed edition और इस फोन को हम Redmi K30 Extreme Edition भी कह सकते हैं। और ये फोन आज चाइना में लॉन्च हो चुका है। इसके सारे स्पेसिफिकेशंस Redmi K30 5G जैसे ही है, बट इसमें हमें स्नैपड्रैगन 765G के बदले स्नैपड्रैगन 768G मिलता है, इतना ही डिफरेंस है। इसकी डिजाइन भी Redmi K30 5G जैसी ही है। और इस फोन की प्राइस Redmi ने रखी है 1999 युआन, यानी कि करीबन 21,000 रुपीस। तो दोस्तों, आपको ये Redmi K30 Speed Edition कैसा लगा, आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। अगली न्यूज Realme की तरफ से है। तो आज Realme ने अपने दो नए budget smartphones Realme Narzo series में लॉन्च कर दिए हैं जिनका नाम है Realme Narzo 10 and Realme Narzo 10A। Realme Narzo 10A मुझे बहुत अच्छा लगा, बट Realme Narzo 10 की प्राइस मुझे बहुत ही ज्यादा लगी। मैंने इन दोनों फोन्स के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, अगर आपने वो अभी तक नहीं देखा तो आपको कार्ड पर लिंक मिल जाएगी, आप वो जाकर जरूर देख सकते हैं, बट ये वीडियो खत्म होने के बाद। और दोस्तों, अगर आपको मेरी ये tech news पसंद आ रही है तो वीडियो को जरूर लाइक करना और चैनल पर नए हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों, आज poco f2 Pro के कुछ रेंडर्स सामने आ चुके हैं और वो रेंडर्स मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं, जहां से ये पता चलता है कि poco f2 Pro में हमें फुल व्यू डिस्प्ले मिलने वाली है। और पता चला है कि poco f2 Pro 5 colour options के साथ कल लॉन्च होने वाला है। तो Poco F2 Pro black, grey, purple, blue and white colour में कल लॉन्च होने वाला है। तो दोस्तों, क्या आप लोग poco f2 Pro के लिए एक्साइटेड हो या फिर नहीं, आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। और दोस्तों, कल मैं उसका लाइव इवेंट भी अपने चैनल पर करने वाला हूं, तो आप वो भी जरूर देख लेना। अगली न्यूज ओप्पो की तरफ से है। तो आज ओप्पो रेनो 4 का लाइव फोटोग्राफ लीक हो चुका है और वो फोटोग्राफ मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं, जहां से ये पता चलता है कि ओप्पो रेनो 4 में हमें दो कलर ऑप्शंस मिलने वाले हैं जो कि है ब्लैक एंड व्हाइट। और इस फोन में हमें कोड रियर कैमरास मिलने वाले हैं। इस फोन में हमें क्या स्पेसिफिकेशंस मिलने वाले हैं ये तो अभी पता नहीं चला, बट मुझे जैसे ही पता चलेगा मैं आपको बता ही दूंगा। अगली न्यूज iQOO की तरफ से है। तो आज iQOO ने कंफर्म कर दिया है कि वो लोग अपना नया स्मार्टफोन 19 मई को चाइना में लॉन्च करने वाले हैं और इस फोन का नाम है iQOO Z1, जिसमें हमें MediaTek Dimensity 1000 plus का प्रोसेसर मिलने वाला है।
और iQOO ने यह भी कंफर्म कर दिया है कि इस फोन में हमें 144 हर्ट्ज वाली डिस्प्ले मिलने वाली है और इस फोन में हमें single punch hole selfie camera भी मिलने वाला है। तो दोस्तों क्या आप लोग इस स्मार्टफोन के लिए एक्साइटेड हो या फिर नहीं, आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। अगली खबर Realme की तरफ से है। तो Realme ने कंफर्म कर दिया है कि वो लोग 13 मई को अपना कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च करने वाले हैं और लीक से ऐसा पता चला है कि ये फोन Realme X3 हो सकता है, बट ये अभी Realme ने कंफर्म नहीं किया। और ये लॉन्च इवेंट है 13 मई को। तो 13 मई को शायद Realme X3 China में लॉन्च हो सकता है, बट ये Realme confirm करेगा तभी पता चलेगा। तो दोस्तों क्या आप लोग Realme X3 के लिए एक्साइटेड हो या फिर नहीं, आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। उसके साथ साथ अगली न्यूज भी Realme की तरफ से ही है। तो आज Realme X50m को इंडिया का एक सर्टिफिकेशन मिल चुका है, यानी कि इंडिया में भी Realme X50m soon launch हो सकता है। पहले मुझे लगा था कि ये फोन लॉन्च नहीं होगा, बट ऐसा अब पता चला है कि ये फोन इंडिया में भी लॉन्च होने वाला है। तो दोस्तों आज की आखिरी खबर है Redmi की तरफ से। तो Redmi Note 9 Pro Max की पहली सेल कल दोपहर को 12 बजे होने वाली है। तो अगर आप इस फोन को खरीदना चाहते हो तो आपको कल ये 12 बजे Amazon and Mi.com पर मिल जाएगा, आप वहां से खरीद सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतनी tech news थी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जरूर लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे वीडियोस लाते रहता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।